Hello friends, welcome to my channel StudentJob Help. Friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRPF की तरफ से यहाँ पर न्यू RICRUITMENT आपके लिए आ चुकी है। जहाँ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की तरफ से यहाँ पर न्यू भर्ती आपके लिए आउट कर दी गई है, जिसमें यहाँ पर 200 से अधिक पदों पर जो वैकेंसीज है वो आउट की गई हैं। तो अगर फ्रेंड्स आपके भी यहाँ पर जो है टेंथ ट्वेल्थ या फिर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की हुई है या फिर फ्रेंड्स आपने यहाँ पर डिप्लोमा किया हुआ है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। किस तरीके से अप्लाई करना है यहाँ पर पूरी डिटेल जानकारी आपको देने वाला हूँ और यहाँ पर जो ऑफिशियल notification है वो आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे वो भी डिटेल जानकारी आपको दूंगा। तो वीडियो को आपने बिल्कुल मिस नहीं करना है, वीडियो को आपने एंड तक देखना है। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स ऑल ओवर इंडिया से कोई भी जॉब आउट होती है तो उसकी अपडेट सबसे पहले आपको इसी चैनल पर मिलने वाली है। तो अब मैं आपको सीधा ऑफिशियल notification के ऊपर लेकर चलता हूँ। तो फ्रेंड जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक ऑफिशियल notification यहाँ पर CRPF यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की तरफ से आउट किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर जाकर जो है आप डिटेल में इसको चेक भी कर सकते हैं। तो वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से जो है आप ऑफिशियल notification डाउनलोड कर सकते हैं, इसलिए फ्रेंड्स आपने वीडियो को एंड तक देखना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं इसके यहाँ पर जो ऑनलाइन फॉर्म है वो कब से स्टार्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1/5/2023 से इसके यहाँ पर जो ऑनलाइन फॉर्म है वो स्टार्ट होने जा रहे हैं। इसके अलावा लास्ट डेट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 21/5/2023 इसकी लास्ट डेट है। उससे पहले पहले फ्रेंड्स आपने इसके लिए अप्लाई करना है। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो एडमिट कार्ड है उस इसके अलावा यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड आपको जो टेस्ट होगा तो उसकी यहाँ पर जो टेंटेटिव डेट्स है वो भी यहाँ पर बताई गई हैं, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं 13/6/2023 जो है यहाँ पर बताई गई हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं schedule of computer based test tentative जो आपका रहने वाला है वो 24/6/2023 से लेकर 25/6/2023 यहाँ पर रहने वाला है। तो इस तरीके से यहाँ पर सभी डेट्स जो है वो बताई गई हैं। बाकी की डिटेल्स भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो किस तरीके से आपने इसके लिए अप्लाई करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन मोड में फ्रेंड्स आपने इसके लिए अप्लाई करना है। किस तरीके से आपने अप्लाई करना है वो डिटेल जानकारी मैं वीडियो में आपको देने वाला हूँ, तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें। थोड़ा सा हम नीचे चलते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर डिटेल में बताया गया आपको यहाँ पर कौन कौन सी पोस्ट दी गई है, कौन सी ग्रुप में ये पोस्टेज रखी गई हैं, पे स्केल जो है यहाँ पर क्या रहने वाली है वो भी यहाँ पर बताई गई है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर आरओ की यहाँ पर जो पोस्ट है वो दी गई है। ये जो पोस्ट है ग्रुप बी में रखी गई है और लेवल 6 की यहाँ पर जो पे स्केल है वो आपको देखने को मिलेगी। अच्छी खासी पे स्केल यहाँ पर जो है फ्रेंड्स आपको दी जाएगी, इसलिए आप जरूर से इसके लिए अप्लाई करें। इसके अलावा यहाँ पर सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो की यहाँ पर जो पोस्ट है वो दी गई है, इसको भी ग्रुप बी में यहाँ पर रखा गया और लेवल 6 की यहाँ पर जो पे स्केल आपको इसमें देखने को मिलेगी और अच्छी खासी पे स्केल भी यहाँ पर जो है आपको मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर टेक्निकल की यहाँ पर जो पोस्ट है वो दी गई है, तो ग्रुप बी में ये पोस्ट भी रखी गई है और इसमें भी लेवल 6 की आपको यहाँ पर पे स्केल जो है वो देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर सिविल की यहाँ पर जो पोस्ट है वो दी गई है, मेल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर जो ये पोस्ट रहने वाली है और ग्रुप बी में जो है इसको यहाँ पर रखा गया है और लेवल 6 की पे स्केल आपको इसमें भी देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर टेक्निकल की यहाँ पर जो पोस्ट है वो दी गई है, और ये जो पोस्ट है ग्रुप सी में रखी गई है और इसमें यहाँ पर लेवल फाइव की आपको पे स्केल देखने को मिलेगी, जो कि अच्छी खासी पे स्केल यहाँ पर जो है फ्रेंड्स आपको मिलने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर जो लास्ट की पोस्ट दी गई है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की यहाँ पर जो पोस्ट है वो दी गई है। ड्राफ्टमैन की ये पोस्ट रहने वाली है और ग्रुप सी में इस पोस्ट को रखा गया है। और इसके अलावा लेवल फाइव की यहाँ पर जो है पे स्केल आपको इसमें देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग पोस्ट यहाँ पर दी गई है और अलग अलग ग्रुप में इसको रखा गया है। पे स्केल का जो लेवल है वो भी अलग अलग यहाँ पर रखा गया है। इसके अलावा यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर जो है फ्रेंड्स बताया गया। सब इंस्पेक्टर आरओ की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर टोटल 19 वैकेंसीज दी गई हैं। सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो की बात कर लेते हैं तो सेवन वैकेंसीज दी गई हैं। इसके अलावा सब इंस्पेक्टर यहाँ पर टेक्निकल की फाइव वैकेंसीज हैं और सब इंस्पेक्टर सिविल जिसमें मेल की यहाँ पर जो है वैकेंसीज आउट की गई हैं और ट्वेंटी वैकेंसीज यहाँ पर दी गई हैं। इसके अलावा यहाँ पर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर टेक्निकल की यहाँ पर वन फोर्टी सिक्स वैकेंसीज हैं, यानी कि अच्छी खासी वैकेंसीज यहाँ पर दी गई हैं। इसके अलावा असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ड्राफ्टमैन की यहाँ पर जो है फिफ्टीन वैकेंसीज टोटल दी गई हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स अगर हम ओवरऑल वैकेंसीज की बात कर लेते हैं तो टू ट्वेल्व यहाँ पर वैकेंसीज दी गई हैं, जो कि अच्छी खासी वैकेंसीज जो है आपको देखने को मिलेगी। तो कैटेगरी वाइज भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स अगर आप इंडिया के सिटीजन हैं, इंडिया में आप कहीं भी रहते हैं, किसी भी स्टेट में रहते हैं, तो आप इसके लिए इजिली अप्लाई कर सकते हैं। तो एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपकी जो एज है वो क्या रहने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्टी ईयर्स जो है, थर्टी ईयर्स से बिलो आपकी यहाँ पर जो एज है वो रहने वाली है। तो एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पर जो है दी गई है, एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर रखी गई है, ओबीसी के लिए यहाँ पर थ्री ईयर रखी गई है। इसके अलावा यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट है तो उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइव ईयर जो है रखी गई है और अप टू यहाँ पर फोर्टी ईयर आपकी जो एज है वो रखी गई है। इसी तरीके से यहाँ पर जो बाकी की कैटेगरी है उनमें भी एज रिलैक्सेशन आपको देखने को मिलेगी। तो इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, बाकी ये भी आपको बताऊंगा ये ऑफिशियल notification आपको कहाँ से डाउनलोड करना है ताकि आप खुद भी इसको डिटेल में चेक कर सकें। इसके अलावा हम क्वालिफिकेशन देख लेते हैं क्या क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है। तो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो रहने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर आरओ की बात कर लेते हैं। तो इसमें अगर आपने यहाँ पर बैचलर डिग्री की हुई है तो फ्रेंड्स आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर साथ में जो है फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ये भी होना चाहिए कि आपको जो है मैथमेटिक्स, फिजिक्स और, और कंप्यूटर साइंस में आपका सब्जेक्ट जो है वो होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात कर लेते हैं सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो की, तो इसमें भी फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपने यहाँ पर बैचलर डिग्री यानी कि आपने बीए कंप्लीट की हुई है और साथ में मैथमेटिक्स और फिजिक्स सब्जेक्ट उसमें आपने रखा हुआ है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर सब इंस्पेक्टर टेक्निकल की बात कर लेते हैं तो इसमें आपके बीई या फिर बी टेक जो है मांगी गई है। और सब इंस्पेक्टर सिविल की बात कर लेते हैं जो कि ओनली यहाँ पर मेल कैंडिडेट्स के लिए है, तो इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो इंटरमीडिएट होनी चाहिए विद थ्री ईयर डिप्लोमा आपका जो है सिविल इंजीनियरिंग में होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम बात कर लेते हैं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की, तो इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपको यहाँ पर टेंथ पास है तो आप इसके लिए इजीली अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात कर लेते हैं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की, तो इसमें अगर आपके यहाँ पर मैट्रिक पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो इस तरीके से अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग आपकी क्वालिफिकेशन भी रहने वाली है। किस तरीके से आपने अप्लाई करना है वो भी यहाँ पर बताया गया है। तो ऑनलाइन मोड में फ्रेंड्स आपने इसके लिए अप्लाई करना है। एग्जामिनेशन फी की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टू हंड्रेड जो है वो सब इंस्पेक्टर ग्रुप बी के लिए रखी गई है। और इसके अलावा यहाँ पर हंड्रेड रुपीज जो है आपको assistant sub inspector group C post के लिए देनी पड़ेगी। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है फ्रेंड्स आपकी एप्लीकेशन फ़ी भी रहने वाली है। बाकी फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा वो कौन सी सिटी में कंडक्ट करवाया जाएगा तो वो डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं। अपने अपनी स्टेट वाइज जो है वो चेक कर सकते हैं कौन सी स्टेट में कहाँ कहाँ पर जो है एग्जामिनेशन सेंटर रखा गया है वो आप यहाँ पर डिटेल में चेक कर सकते हैं। और वहीं पे फ्रेंड्स आप अपना एग्जामिनेशन जो सेंटर है वो ठीक कर सकते हैं, वो मार्क कर सकते हैं ताकि फ्रेंड्स आपको बाद में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पर जो है जो एग्जाम होगा वो किस तरीके से होगा उसका यहाँ पर जो पैटर्न है वो बताया गया है। और इसके अलावा यहाँ पर फ्रेंड्स आपको डिटेल सिलेबस भी बताया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टू हंड्रेड मार्क्स का आपका यहाँ पर जो पेपर है वो आने वाला है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं टू आवर यहाँ पर जो आपको दिए गए हैं, यानी कि यहाँ पर टू आवर्स के अंदर अंदर आपको ये पेपर जो है वो करना होगा। और टू हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पर जो पेपर है वो दिया गया है। और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट यहाँ पर कौन कौन सा आपको आने वाला है। तो पार्ट फर्स्ट में आप यहाँ पर देख सकते हैं हंड्रेड मार्क्स आपको आएंगे, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के आप यहाँ पर देख सकते हैं फोर्टी यहाँ पर मैक्सिमम जो है आपके मार्क्स होने वाले हैं और ट्वेंटी क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको यहाँ पर ट्वेंटी क्वेश्चन दिए जाएंगे, जो कि यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स जो आपके होंगे वो फोर्टी के होंगे। इसके अलावा यहाँ पर जनरल इंग्लिश ग्रामर का यहाँ पर जो पोर्शन आपको आने वाला है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते तो टेन क्वेश्चन आपको आएंगे और ट्वेंटी मार्क्स आपके यहाँ पर रहने वाले हैं। इसके अलावा अगर हम पार्ट सेकंड की बात कर लेते हैं, जो कि यहाँ पर जो है SI या फिर रेडियो ऑपरेटर के लिए रखा गया है, इसमें भी आपको यहाँ पर जो हंड्रेड मार्क्स आएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट वाइज की बात कर लेते हैं तो इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं पार्ट ए में आपको जो क्वेश्चन आएंगे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिजिक्स मैथमेटिक्स के यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो आने वाले हैं। और पार्ट बी में आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्रेजुएट स्टैंडर्ड कंप्यूटर साइंस के आपको जो क्वेश्चन है वो आएंगे और कितने कितने मार्क्स के आएंगे वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग जो पोस्ट यहाँ पर दी गई है उसके लिए अलग अलग यहाँ पर जो आपका जो सिलेबस है वो रखा गया है, तो आप इसको डिटेल में चेक कर सकते हैं। अब ये notification आपको कैसे डाउनलोड करना है वो मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। तो इसको आपने डाउनलोड कैसे करना है तो सबसे पहले आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपने उस वेबसाइट पर चले जाना है। जैसे वहां पर जाएंगे तो उसके बाद आपने क्या करना है तो आपके सामने कुछ इस तरीके से वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। थोड़ा सा आपने यहाँ पर नीचे आना है, जैसे थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सबसे पहले नंबर पर जो है आपको यहाँ पर recruitment मिल जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्रुप बी और सी की यहाँ पर जो पोस्टेज है वो आउट की गई हैं CRPF की तरफ से, जिसमें टेक्निकल और ड्राफ्टमैन की पोस्ट भी दी गई है और सब इंस्पेक्टर की यहाँ पर जो पोस्ट है वो दी गई है। और आपके सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं पीडीएफ यहाँ पर लिखा होगा। जैसे आप पीडीएफ पे ओके करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा आपका notification. और उसके बाद यहाँ से फ्रेंड डाउनलोड करके आप डिटेल में इसको चेक कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड जो भी सिलेबस है, जो भी डिटेल्स बाकी हैं वो यहाँ से आप डिटेल में चेक कर सकते हैं और इसके लिए आप जो है तैयारी भी कर सकते हैं। तो जितना उसके आप वीडियो को लाइक करके शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनको भी अपडेट मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।